प्रिय छात्रों नमस्कार, Unlock Study के 10वीं कक्षा के गणित में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 5.3 के प्रश्न संख्या 4 को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। ऐसा इसलिए कि जब मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 4 है, 636 योग प्राप्त करने के लिए एपी 9, 17, 25 के कितने पद लेने चाहिए। यहाँ आपको दिया हुआ है, एस का मान दिया हुआ है, कितना है 636 योग प्राप्त करना है, तो एस का मान आप लिखेंगे एस एन 636। अब इसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगा ए का, तो ए का मान आपको पता है कि एपी, एपी का जो प्रथम पद होता है वह ए होता है, तो यहाँ क्या है ए का मान 9 है, तो 9 लिख लेंगे। अब डी निकालेंगे तो डी का मान क्या होता है A two minus A one, क्या होता है A two minus A one, तो यहाँ ए टू का मान कितना है 17 है और ए वन का मान कितना है 9, तो 17 में से 9 जाएगा तो क्या बचेगा 8। हमें इसका एन का मान निकालना है क्योंकि सवाल कह रहा है कितने पद लेने चाहिए, तो यहाँ एन का मान हमें पता नहीं है, यही हमें निकालना है, ठीक है। तो एस एन के फार्मूला पे बढ़ेंगे हम आगे, तो एस एन का फार्मूला होता है एस एन बराबर होता है एन बटा दो, दो ए प्लस एन माइनस वन गुने डी। इसका मान है 636, तो एन का मान पता नहीं है तो एन के जगह पे एन लिखेंगे, बटा में दो, दो गुने ए का मान है आपका 9 प्लस एन का मान नहीं पता है और डी का मान है आपका 8, तो 8 लिखेंगे बराबर 636। चलिए अब एन बटा में दो, नौ दूना क्या होगा 18 प्लस 8 में एन से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा आठ एन, और 8 में 1 से गुना हो जाएगा तो क्या हो जाएगा आठ एकम आठ बराबर छः सौ छत्तीस। अब एन बटा दो प्लस का अठारह और माइनस आठ तो क्या हो जाएगा प्लस का दस प्लस आठ एन बराबर छः सौ छत्तीस। तो एन बटा दो गुने यहाँ दो कॉमन ले सकते हैं तो क्या बचेगा, दो कॉमन लेंगे तो अंदर में पाँच बच जाएगा और इधर क्या बचेगा चार एन बराबर छः सौ छत्तीस। हम चाहें तो ये दो से दो को कैंसिल कर सकते हैं। अब इसको गुना कर लेते हैं तो पाँच में एन से गुना हो जाएगा तो क्या हो जाएगा पाँच एन स्क्वायर, पाँच एन हो जाएगा, स्क्वायर नहीं होगा ये, चार एन में एन से गुना हो जाएगा तो ये हो जाएगा चार एन का स्क्वायर बराबर छः सौ छत्तीस है तो हम माइनस छः सौ छत्तीस कर सकते हैं बराबर जीरो।
तो इसको आइए सीरियल कर लेते हैं। तो चार एन स्क्वायर प्लस का पाँच एन और माइनस का छः सौ छत्तीस बराबर जीरो। अब जो आ गया यह एन में एक द्विघात समीकरण है, तो हमें इसका मूल निकालना पड़ेगा। तो मूल निकालने का आपके पास कई विधि हैं, ये आपको पता है। तो आइए यहाँ हम द्विघातीय सूत्र का प्रयोग करके हम इसका मूल निकालते हैं। तो द्विघातीय सूत्र का प्रयोग करने में हमें ए, बी और सी की जरूरत होती है। ए का मान हो जाएगा आपका चार, बी का मान हो जाएगा आपका पाँच और सी का मान हो जाएगा माइनस छः सौ छत्तीस। ठीक है, इसके बाद हमें मूल निकालना है। लिखेंगे मूल बराबर ये होता है minus B plus minus root under B square minus four A C बटा में टू ए। ठीक है, तो माइनस बी, तो बी का मान पाँच है तो लिख देते हैं माइनस पाँच और plus minus root under B square minus four A C. तो बी का मान क्या है, पाँच का स्क्वायर माइनस फोर ए का मान है आपका चार और सी का मान है माइनस छः सौ छत्तीस बटा दो गुने ए का मान है आपका चार। तो माइनस का पाँच प्लस माइनस, अब इसका काम करते हैं तो ये आ जाएगा मेरा पच पच्चे पच्चीस और माइनस माइनस हम पहले प्लस कर लेते हैं, चार चौका सोलह और सोलह से जब हम छः सौ छत्तीस को गुना करेंगे तो ये आ जाएगा दस हज़ार एक सौ छिहत्तर, दस हज़ार एक सौ छिहत्तर बटा चार दूनी आठ। तो माइनस पाँच प्लस माइनस रूट अंडर, अब इसको जोड़ लेते हैं तो छः पाँच ग्यारह का एक हासिल एक, सात दो नौ और एक दस का जीरो हासिल एक, एक का एक दो जीरो और एक, दस हज़ार दो सौ एक आ गया बटा में आठ। तो माइनस पाँच प्लस माइनस दस हज़ार दो सौ एक का जब हम वर्गमूल बनाएंगे तो ये आ जाता है मेरा एक सौ एक बटा में आठ। तो अब हम करते हैं इसको दो भाग कर लेते हैं, तो माइनस पाँच और प्लस एक सौ एक बटा में क्या हो जाएगा आठ, और इधर हो जाएगा माइनस पाँच, इधर माइनस कर लेते हैं एक सौ एक बटा में ये हो जाएगा आठ। प्लस का एक सौ एक है और माइनस का पाँच है, जब इस माइनस का पाँच घटा देते हैं तो ये आ जाता है मेरा छियानवे बटा में आठ, और इधर आ जाता है मेरा एक सौ एक और माइनस पाँच, तो ये हो जाएगा मेरा माइनस एक सौ छः बटा में आठ। काट सकते हैं तो काटने के बाद हो जाएगा बारह अठे छियानवे, क्या आ गया बारह।
और इसको अगर काटते हैं तो ये आता है तिरपन दूना एक सौ छः और चार दूनी आठ, तो ये हो जाता है मेरा एन का मान माइनस तिरपन बटा में चार। देखिए यह ऋणात्मक है और कभी भी एन का मान ऋणात्मक में नहीं होता है। लिख दीजिए यह नहीं होगा क्योंकि एन ऋणात्मक नहीं होता है। तो एन का मान मेरा आ गया बारह, यानी छः सौ छत्तीस योग प्राप्त करने के लिए अगर कोई एपी नौ, सत्रह, पच्चीस और इसी तरीके से आगे बढ़ता चला जाएगा तो एन का मान बारह, यानी हमें बारह पद चाहिए। यही मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।